हेलो एवरीवन, हेलो बच्चों, welcome to ATP star Kota. कैसे हैं आप सब? होपिंग दैट आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो बच्चों, मिनी शॉर्ट सीरीज को आज हम आगे बढ़ा रहे हैं और जैसे कि आप सभी ने टाइटल एंड थंबनेल में देख लिया होगा, आज हम जो जितने भी इंपॉर्टेंट, इनफैक्ट सारे POLYMERS जो है वो हम रिवाइज करने वाले हैं इस छोटे से कंसाइज से वीडियो में। मिनी शॉर्ट सीरीज में हम लोग क्या करते हैं, हम की पॉइंट्स को मेमोराइज करते हैं in the shortest possible time. यानी किसी भी टेस्ट से पहले या फास्ट Revision जब भी हमें करना है तो हमें मिनी शॉर्ट सीरीज का यूज करना चाहिए। इस सीरीज में और भी कई सारे वीडियोस बन चुके हैं, उनको भी आप जरूर देखिएगा। एंड बच्चों, इसका जो पीडीएफ है वो भी हम शेयर करते हैं हमारी Telegram कम्युनिटी में, हमारी फैमिली में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है बच्चों Telegram चैनल का, वहाँ जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पे इसका मैं पीडीएफ भी शेयर करने वाला हूँ। जो बच्चे इस वीडियो को बाद में देखेंगे उनको थोड़ा स्क्रॉल करना पड़ेगा और बाकी भी वहाँ पे Telegram चैनल पे बहुत कुछ आता रहता है बच्चों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, POLYMERS के बारे में बात करते हैं। देखिए, POLYMERS फंडामेंटली दो तरह के होते हैं अगर हम बात करें। पहला तो होता है एडिशन और दूसरा होता है कंडेंसेशन। यानी depending on the type of mechanism polymerization को हम दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। एडिशन POLYMERS ऐसे हैं जो एडिशन रिएक्शंस की हेल्प से बनते हैं। कंडेंसेशन या स्टेप ग्रोथ पॉलीमर ऐसे होते हैं जो कंडेंसेशन रिएक्शन से बनते हैं। एडिशन POLYMERS को चेन ग्रोथ पॉलीमर भी बोला जाता है बच्चों। यहां पे प्राइमरीली इन जनरल जो ये रिएक्शन होती है कैटायनिक, एनायनिक या फ्री रेडिकल भी हो सकती है, but primarily free radical addition होता है। चलिए अब पहला एडिशन पॉलीमर के बारे में बात करते हैं, वो बहुत ही फेमस है। The first one is polythene. Polythene आप सभी ने सुना होगा, इसको पॉलीइथाइलीन भी बोल सकते हैं। इसका जो मोनोमर होता है बच्चों वो होता है इथाइलीन, और इथाइलीन के बहुत सारे यूनिट इसमें कनेक्ट हो जाते हैं। इनका तरीका ऐसा होता है कि पाई बॉन्ड को आप ब्रेक करोगे, पाई बॉन्ड ब्रेक करने के बाद कार्बन की वैलेंसीज फ्री होंगी और वो आगे फर्दर यूनिट से कनेक्ट होता जाएगा। ये फ्री रेडिकल पॉलीमराइजेशन का एग्जाम्पल होता है बच्चों। The next one is polystyrene. Polystyrene, देखिए पॉली मतलब बहुत सारे स्टायरीन। यहां पे जो मोनोमर होता है वो होता है बच्चों स्टायरीन। स्टायरीन मतलब बेंजीन पे C H double bond C H two, इसके बहुत सारे यूनिट आपस में कंबाइन करके बनाते हैं पॉलीस्टायरीन बच्चों। पॉलीस्टायरीन से the next one is PTFE, polytetrafluoroethene, जिसको टेफ्लॉन भी बोला जाता है बच्चों। देखो टेट्राफ्लोरोइथीन की बात करते हैं, ये इसका मोनोमर है। टेट्राफ्लोरोइथीन में क्या होता है, C F two double bond C F two, यानी it is very similar to ethylene. Ethylene में क्या होता है बच्चों, इथाइलीन में हमारा होता है C H two double bond C H two, यहां पे हमारे सामने है C F two double bond C F two. तो बात समझ में आई। अब इसका पॉलीमराइजेशन जब होगा तो पाई बॉन्ड टूटेगा एंड अगेन क्या हो जाएगा, रिपीटिंग यूनिट आ जाएगी, C F two single bond C F two, ये बार बार रिपीट होता रहेगा अक्रॉस द पॉलीमर। टेफ्लॉन हमारा नॉन स्टिक कुकवेयर में भी यूज होता है, टेफ्लॉन कोटिंग भी होती है बच्चों, उसमें काफी यूज होती है, कार्स में, कार्स के ऊपर भी टेफ्लॉन कोटिंग होती है।
उसके अलावा the next one is PVC. PVC is polyvinyl chloride. यहां पे जो मोनोमर होता है बच्चों वो होता है vinyl chloride, that is C H two double bond C H C L, यानी इथाइलिन की अगर हम बात करें तो उस पर यहां पे सी एल लगा होता है। ओके बच्चों, तो पीवीसी जो होता है इसी के पॉलीमराइजेशन की हेल्प से बनता है। क्लियर है आप सभी को? और बाकी अगर हम बात करें तो यहाँ पे पीवीसी की पाइप्स भी काफी यूज होती हैं अगर हम इसके यूसेज की बात करें। The next one is polyacrylonitrile, जो आर्टिफिशियल वूल में भी यूज होता है। पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल की अगर हम बात करें तो इसको पैन भी बोलते हैं बच्चों, पैन। एक्राइलोनाइट्राइल क्या होता है? एक्राइलोनाइट्राइल में ऐसा होता है बच्चों, C H two double bond C H जो होता है इसमें इसके साथ साइनाइड भी जुड़ा होता है, साइनाइड भी जुड़ा होता है और इसका पॉलीमराइजेशन करते हैं तो C double bond C break होता है एंड यही यूनिट पॉलीमराइज करती है। मैंने आपको बताया आर्टिफिशियल वूल के रूप में इसमें एज अ सब्सटीट्यूएंट ये यूज होता है। एंड बच्चों मैंने बताया, जैसे आपको बताई दिया है कि यहाँ पे जो इसका पीडीएफ है वो मैं कहां शेयर करने वाला हूं, Telegram चैनल पे शेयर करने वाला हूं, तो उसका यूज जरूर करिएगा। चलते हैं बच्चों आगे। द नेक्स्ट वन इज, अब हम रबर के बारे में बात करते हैं बच्चों। रबर में अगर हम बात करें तो नेचुरल रबर जो होता है उसका जो मोनोमर होता है बच्चों बहुत ही फेमस होता है, वो होता है cis one four poly isoprene. Cis form में होता है, दो पाई बॉन्ड्स होते हैं यहाँ पे और बीच में सिंगल बॉन्ड होता है और यहाँ एक मिथाइल होता है। ये हमारा सिस वन फोर आइसोप्रीन जो होता है, अगर हम बात करें तो यहाँ पे वन फोर पोजीशन जो होता है इसको हम बोलते हैं आइसोप्रीन बच्चों। और यहीं पे अगर हम इसका पॉलीमराइजेशन करें तो जो नेचुरल रबर होता है वो होता है cis one comma four poly isoprene. तो नेचुरल रबर का मोनोमर क्या हुआ? आइसोप्रीन, है ना बच्चों। अब यहीं पे इसके सिंथेटिक जो वेरिएंट्स होते हैं वो काफी फेमस है। इसमें सबसे फेमस जो सिंथेटिक इसका रबड़ का जो फॉर्म है वो होता है नियोप्रीन। नियोप्रीन में बच्चों क्या होता है, नियोप्रीन में जो ये आइसोप्रीन के अंदर मिथाइल था उसकी जगह पे क्लोरीन लग जाता है, उसको बोलते हैं क्लोरोप्रीन। तो क्लोरोप्रीन के पॉलीमराइजेशन से बच्चों नियोप्रीन बनता है। बाकी दो और इंपॉर्टेंट रबर्स होते हैं जिसको हम बोलते हैं बूना एन एंड बूना एस। अगर हम बूना एस की बात करें तो यहाँ पे it is a copolymer. Copolymer का मतलब होता है जहां पे दो तरह की मोनोमेरिक यूनिट्स होती हैं। तो बूना एन में अगर हम बात करें तो हमारे पास ब्यूटाडाइन होता है बच्चों, ब्यूटाडाइन के साथ हमारे पास क्या होता है, स्टायरीन भी होता है। बूना एस की अगर हम बात करें और बूना एन की अगर हम बात करें तो यहां पे हमारे पास ब्यूटाडाइन के साथ दूसरा पॉलीमर क्या होता है, दूसरा मोनोमर क्या होता है, वो होता है पैन, पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल, जिसका थोड़ी देर पहले ही हमने बात किया था। तो बूना एन, बूना एस ये हमारे क्या हो गए, ये हमारे आर्टिफिशियल रबर हो गए। नियोप्रीन भी हमारा आर्टिफिशियल रबर हो गया। अब बच्चों हम लोग आगे चलते हैं जिंदगी में और हम बात करते हैं कंडेंसेशन POLYMERS. कंडेंसेशन POLYMERS में बच्चों पॉलीएस्टर भी होता है, पॉलीअमाइड्स भी होते हैं। पॉलीएस्टर में अगर बात करें जो बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है वो है टेरिलीन। टेरिलीन जो होता है बच्चों, इसके अंदर टेरिलीन जो नाम आया वो आता है टेरी, टेरी मतलब टेरिथेलिक एसिड।
टेरिथेलिक एसिड में वन फोर पोजीशन पे, बेंजीन के वन फोर पोजीशन पे कार्बोक्सिलिक एसिड होता है। ये इथाइलिन ग्लाइकोल के साथ कंबाइन करता है बच्चों, तो यहाँ पे हमारे पास टेरिलीन बन जाता है, ठीक है। यहीं पे इसका एक वेरिएशन होता है जिसको हम बोलते हैं ग्लिप्टल। ग्लिप्टल के अंदर क्या होता है, ये वन फोर पोजीशन की बजाय बच्चों ये वन टू पोजीशन पे जब होता है तो उसको बोलते हैं थैलिक एसिड, और थैलिक एसिड जब इथाइलिन ग्लाइकोल के साथ रिएक्शन करता है तो उसको बोलते हैं ग्लिप्टल। जो जी एल वाई है वो ग्लाइकोल से आया है और ये टल जो है पी टी ए एल ये थैलिक एसिड से आया है बच्चों। ये होता है पॉलिएस्टर, क्योंकि यहाँ पे एस्टर लिंकेज होती है, तो it is a type of polyester बच्चों, ठीक है। कई बार क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है इस तरह का कि बताओ भी पॉलिएस्टर कौन सा है, पॉलीअमाइड कौन सा है, तो आप डायरेक्टली देख सकते हो टेरिलीन को, और उसके अलावा आप देख सकते हो किसको, यस आप देख सकते हो ग्लिप्टल को। चलते हैं बच्चों आगे, अब हम बात करते हैं नायलॉन्स के बारे में। देखो नायलॉन्स जो होते हैं ये पॉलीएमाइड होते हैं, याद रखिए। नायलॉन में दो भाई हैं, एक है नायलॉन सिक्स। नायलॉन सिक्स का जो मोनोमर होता है वो होता है कैप्रोलेक्टम बच्चों। कैप्रोलेक्टम एक सेवन मेंबर्ड रिंग होती है। सेवन मेंबर्ड रिंग के अंदर नाइट्रोजन भी होता है, एक हेट्रोसाइक्लिक रिंग होती है और सी डबल बॉन्ड ओ भी होता है। सबसे पहले इसका हाइड्रोलिसिस होता है। हाइड्रोलिसिस के बाद जब इसको हीट करते हैं तो कंडेंसेशन होता है, वाटर का रिमूवल होता है बच्चों। ये रिमूवल होने के बाद यहाँ पे हमारे पास क्या बन जाता है, हमारे पास एक पॉलीअमाइड बन जाता है। नायलॉन सिक्स इसमें इसलिए आता है क्योंकि मोनोमर में सिक्स कार्बन हैं, हेंस इट इज नायलॉन सिक्स। चलो अब बात करते हैं नायलॉन सिक्स सिक्स के बारे में बच्चों। नायलॉन सिक्स सिक्स जो होता है इसके अंदर दो मोनोमर्स होते हैं। One is H M D A. H M D A का मतलब होता है हेक्सामेथाइलिन डाइअमाइन होता है बच्चों। सिक्स कार्बन होते हैं इसमें। और दूसरा हमारा होता है एडिपिक एसिड। एडिपिक एसिड के अंदर हमारे पास अगेन सिक्स कार्बन होते हैं, सी एच टू फोर और उसके अलावा C O H, C O H होता है बच्चों। तो ये हमारा होता है एडिपिक एसिड। ये दोनों आपस में कंडेंसेशन रिएक्शन करते हैं, यानी आपको दिख रहा है यहाँ पे कंडेंसेशन जब होगा तो अमाइड बन जाएगा, एच टू ओ रिमूवल हो जाएगा, N H two as a nucleophile attack करेगा सी ओ ओ एच पे और H two O will be removed. Okay guys, तो नायलॉन सिक्स सिक्स में दो मोनोमर थे हमारे पास छह छह कार्बन के, इसीलिए इसका नाम आया नायलॉन सिक्स सिक्स। चलते हैं इससे आगे बच्चों, बेकलाइट की बात करते हैं। बेकलाइट से पहले हमें नोवालैक की बात करनी चाहिए। नोवालैक बच्चों फिनॉल एंड फॉर्मेल्डिहाइड से जब हम रिएक्शन करते हैं तो ये आपस में कंडेंस करते हैं और रिएक्शन हो जाती है और एक लीनियर फॉर्म बन जाती है। ये हमारा नोवालैक होता है। लेकिन यहीं पे पैरा पोजीशन से क्रॉस लिंकिंग अगर हो जाती है, यानी यहीं पे फॉर्मेल्डिहाइड जब एक्सेस में दिया जाता है तो क्रॉस लिंकिंग होती है बच्चों, और यहाँ पे हमारे पास क्या बन जाता है, नोवालैक बन जाता है, सॉरी क्या बन जाता है, बेकलाइट बन जाता है। तो बेकलाइट एक क्रॉस लिंकिंग वाला पॉलीमर है जो काफी स्ट्रांग होता है और ये इलेक्ट्रिकल स्विचेस में इंसुलेशन के लिए काफी उपयोग किया जाता है बच्चों।
नेक्स्ट चलते हैं मेलामाइन एंड फॉर्मेल्डिहाइड। मेलामाइन जो है एक बहुत ही अमेजिंग कंपाउंड है, एक हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड है बच्चों, जिसमें नाइट्रोजन ऑल्टरनेट पोजीशन पे आते हैं, बेंजीन जैसा होता है और तीन NH2 group होते हैं। टोटल लोन पेयर मेलामाइन में हमारे सिक्स होते हैं बच्चों। मेलामाइन के साथ जब फॉर्मेल्डिहाइड का कंडेंसेशन होता है बच्चों, तो ऐसे केस में वही रिएक्शन होती है, कंडेंसेशन रिएक्शन होती है। और अनब्रेकेबल क्रोकरी के लिए, यानी घर में अगर लड़ाई हो जाए, भयंकर हो जाए, तो मेलामाइन से बनी हुई क्रोकरी अगर हो तो उसके टूटने के चांसेस कम होंगे। तो मेलामाइन फॉर्मेल्डिहाइड की क्रोकरी बनती है, राइट बच्चों। चलते हैं लास्ट द लास्ट पे यूरिया एंड फॉर्मेल्डिहाइड। यूरिया आप सभी जानते हैं कि यूरिया एंड फॉर्मेल्डिहाइड भी आपस में पॉलीमराइजेशन करते हैं। एनसीईआरटी में लास्ट में ये जो पूरा क्या, क्या बोलते हैं चार्ट सा दिया हुआ है, एक टेबल दी हुई है, उसी के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो यूरिया NH2 CO NH2 है और यहाँ पे फॉर्मेल्डिहाइड के साथ ये भी कंबाइन करता है बच्चों। अब चलते हैं the last one, the biodegradable one. Biodegradable में जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो हमारा PHBV है। PHBV की अगर हम बात करें तो इसका BV से कोई रिलेशन नहीं है बच्चों, इसका मतलब होता है पॉलीहाइड्रोक्सी ब्यूटीरेट वेलरेट। देखो बच्चों यहाँ पे ब्यूटीरेट और वेलरेट का मतलब ये है, ब्यूटीरेट में चार कार्बन होते हैं और जो वेलरेट है उसमें पांच कार्बन होते हैं। इसके जो मोनोमर होते हैं वो होता है three hydroxy butanoic acid and three hydroxy pentanoic acid. ये एक बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर है बच्चों। तो आई थिंक इस छोटे से वीडियो में सारे के सारे पॉलीमर एडिशन कौन से हैं, कंडेंसेशन कौन से हैं, पॉलीएस्टर कौन से हैं, पॉलीअमाइड कौन से हैं, जिन जिन के यूजेस मैं बता सकता था वो मैंने बता दिया है बच्चों। होपिंग दैट ये आपको हेल्पफुल रहा होगा। जल्दी से लाइक जरूर कर देना और आपने सब्सक्राइब नहीं किया बच्चों तो सब्सक्राइब कर देना। अगला मिनी शॉट आपको किन टॉपिक से चाहिए कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए बच्चों, बहुत मेहनत से वीडियो बनते हैं। एंड uh, बस बाकी आप Telegram चैनल पे जरूर जाइएगा, वहां मैंने पीडीएफ अपलोड कर दिया है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट मिनी शॉट में। Bye bye, take care and love you all.